हेलो welcome friends तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part one English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2021 से 2024 होगा। दोस्तों paper one and paper two इन दोनों पेपर के लिए हम लोगों ने गेस्ट क्वेश्चन करा रखा है। आप लोग एग्जामिनेशन के लिए केवल और केवल उन्हीं क्वेश्चन को तैयार करना, क्योंकि वहाँ से आपको डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दोस्तों, जब हमने क्वेश्चन गेस किया पेपर वन का, तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स का कमेंट्स आ रहा है, साथ ही साथ कॉल भी आ रहा है कि इतना क्वेश्चन हम कैसे कवर करें, क्योंकि समय कम है। तो देखिए, हर ग्रुप में जब आप पेपर वन का सिलेबस देखोगे तो हर ग्रुप में कम से कम आपको पंद्रह के आसपास टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। और जब पंद्रह के आसपास टॉपिक्स है तो आपको कम से कम तीन तो ज़रूर करना होगा, अगर नहीं करोगे तो फिर सवाल नहीं बनेंगे। फिर भी आप लोगों का कहना है कि कुछ एक से दो बता दीजिए या फिर कुछ ऐसा आइडिया दे दीजिए ताकि हम उसको कवर कर पाए। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सभी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, ग्रुप वाइज चीज़ों को कवर करेंगे, तो थोड़ा गौर से सुनिएगा और इसको यूटिलाइज करिएगा। देखिए, आपको पता है ग्रुप ए में भी सवाल आएगा और ये बीस मार्क्स का होगा। तो देखिए, मैं जो कह रहा हूँ थोड़ा गौर से सुनिएगा। ये जो पहला नंबर का जो सवाल है ना, ह्यूमैनिज्म, हुमानी, ह्यूमैनिज्म को आप लोग सही से कवर कर लीजिएगा। ह्यूमैनिज्म में जितने भी कंसेप्ट मैंने पीडीएफ फॉर्मेट में आपको दिए हैं उन सभी को, ह्यूमैनिज्म को बिल्कुल आप स्किप मत, मत करना, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ह्यूमैनिज्म को आप बढ़िया से तैयार करोगे शुरू से लेके अंत तक। लेकिन ये जो आपका आयरिश लिटरेरी मूवमेंट और ये जो क्लासिसिज्म एंड रोमांटिसिज्म है, इसमें आप क्या करना, तो ऊपर से दस पंद्रह लाइन याद कर लेना, मैक्सिमम दस से पंद्रह लाइन याद कर लोगे। इसलिए हम कह रहा हूँ कि मान लीजिए आपने क्वेश्चन करा और वो नहीं आया तो उससे तो बेहतर है ना, आपने मान लीजिए कि आप लोगों का कहना है कि केवल एक क्वेश्चन दो आ जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता है। अगर आप केवल एक ही क्वेश्चन के ऊपर टाइम दे दोगे और सवाल अगर एग्जाम में नहीं आएगा तो आपका बीस मार्क्स छूट जाएगा। लेकिन आप अगर कुछ ना कुछ लेके आओगे ना तो वहाँ पर नंबर जरूर मिलेगा। और मैं आपको बार बार कहा हूँ, एग्जामिनर हर पेज को नहीं देखता, पहले पेज से अगर वो संतुष्ट हो जाएंगे ना तो फिर वो नेक्स्ट पेज बिल्कुल नहीं देखते। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ ह्यूमैनिज्म जो है ना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वैसे आयरिश लिटरेरी मूवमेंट भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर भी मैं आपको कहूँगा ह्यूमैनिज्म को आप सही से याद कर लीजिएगा। और आयरिश लिटरेरी मूवमेंट और ये जो क्लासिसिज्म एंड रोमांटिसिज्म है, इस इनमें क्या करना आप, तो पहला पेज सही से कर लेना और लास्ट में मान लीजिए ये सवाल सब आ गए तो क्या होगा, आप पहले पेज को कवर किए रहेंगे। तो जब पहले पेज कवर किए रहेंगे ना तो पहले पेज में आप एग्जैक्ट डाटा लिखोगे, बच गया आगे का दो तीन पेज, तो आगे दो तीन पेज में आप अगर इन तीनों के मटेरियल को मिक्स भी कर दोगे ना तो आपका नंबर नहीं कटेगा, क्योंकि ये सभी एक दूसरे से मिला जुला चीज़ है, क्योंकि हर एक ग्रुप में एक ही प्रकार का चीज़ पढ़ना होता है। जैसे लिटरेरी वाला चीज़ यहाँ पे हो गया, क्रिटिसिज्म वाला चीज़ हो गया, तो यहाँ पे सब एक दूसरे से मिला हुआ चीज़ है। तो आप ग्रुप ए के लिए ये करना।
अगला आ जाता है ग्रुप बी। ग्रुप बी में क्या होता है दोस्तों, पोएट्री से यहाँ पे सवाल आता है। तो हर पोएट्री को कवर करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पोएट्री का सिलेबस तो और बहुत ज़्यादा टफ है, क्योंकि 20 के आसपास आपको पोएट्री देखने को मिलेंगे। लेकिन मैं आपको कहूँगा ये जो मेटाफिजिकल पोएट्री है पहले नंबर का, इसको आप सही से तैयार कर लीजिएगा। साथ ही साथ विक्टोरियन पोएट्री और मूवमेंट पोएट्स, चाहो तो किसी को छोड़ भी सकते हो, कम से कम इन तीनों में से दो को आप क्या करना, शुरू का पहला पेज याद कर लेना। क्यों? तो मेटाफिजिकल पोएट तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मेटाफिजिकल पोएट्री। तो अगर ये आ जाएगा तो इसका आप एग्जैक्ट डाटा लिख दोगे। लेकिन मान लीजिए अगर इस दोनों तीनों में से कोई एक आ गया तो आप ऊपर से दस लाइन याद किए रहेंगे, तो दस लाइन आप एग्जैक्ट लिख दोगे और उसके बाद अगर आप मेटाफिजिकल वाला भी पूरा लिख दोगे ना, आपका नंबर बिल्कुल नहीं कटेगा। बीस मार्क्स का सवाल है, पंद्रह मार्क्स तो किसी हालत में जरूर आ जाएगा। तो आप ये कंसेप्ट करना। और देखिए बहुत सिंपल ये फंडा है, एक क्वेश्चन को प्रिपेयर करोगे और अगले पे क्वेश्चन में आप क्या करोगे, एक पेज करके याद करोगे, तो ये आपको बहुत काम करेगा। लेकिन जो समय, जिसको लग रहा है कि नहीं मैं समय भी है मैं कर सकता हूँ, तो आप लोग सेपरेटली करना। जिसको लगे कि नहीं समय कम है, मुझसे पॉसिबल नहीं हो पाएगा, तो फिर मैं जो कह रहा हूँ वो करिएगा। अब आ जाता है group C. Group C section में दोस्तों दो प्रकार का सवाल आएगा, एक होगा जो कि ड्रामा से होगा और एक प्रकार का सवाल होगा कॉमेडी होगा। वैसे ये मिक्स ही क्वेश्चन होते हैं, तीन सवाल दिए हुए होंगे और इस तीन में से एक का ही जवाब देना होगा और ये मिक्सचर होगा कॉमेडी और ड्रामा का। तो अगर आप केवल कॉमेडी के लिए जाओगे तो मैं आपको कहूँगा रेस्टोरेशन कॉमेडी को आप सही से कर लीजिए। रह गया एलिजाबेथन, तो एलिजाबेथ के बारे में इस समय बहुत नॉर्मल चीज़ है दोस्तों। जैसे मान लीजिए रेस्टोरेशन कॉमेडी हो गया, एलिजाबेथन कॉमेडी हो गया, जैकोबियन ड्रामा हो गया, तो इसमें केवल आप पीरियड को सही से स्टार्ट याद किए रखना कि एलिजाबेथन का पीरियड कितने से कितने ईस्वी तक है, इसमें कौन कौन से राइटर आए, जैकोबियन पीरियड में कौन कौन से पोएट्स थे, कौन कौन से राइटर आए, कितनी ईस्वी का ये मूवमेंट है। तो नॉर्मल चीज़ सब इसमें आप याद रखना, जरूरी नहीं है कि इसमें बहुत बड़ा काम आपको करना है, बिल्कुल नहीं। तो मैं आपको कहूँगा रेस्टोरेशन कॉमेडी को आप लोग सही से याद कर लीजिएगा। इसके अलावा सेंटिमेंटल और एंटी सेंटिमेंटल कॉमेडी, इन दोनों कॉमेडी का पहला पेज करके याद कर लेना। और कोई भी सवाल आए, जैसे मान लीजिए रेस्टोरेशन का आ गया तब तो आप इसका एग्जैक्ट डाटा लिख दोगे। मान लीजिए अगर सेंटिमेंटल क्या आएगा तो क्या करोगे, सेंटिमेंटल वाला कंटेंट पहले पेज लिख दोगे, फिर अगले पेज में आप एंटी सेंटिमेंटल वाला पहला पेज लिख दोगे, फिर नेक्स्ट पेज में आप रेस्टोरेशन जो किए रहोगे उसको लिख दोगे। तो ये करना, क्योंकि कॉमेडी से तो एक क्वेश्चन आना फिक्स है, तो रेस्टोरेशन कॉमेडी को सही से कर लीजिएगा और सेंटिमेंटल और एंटी सेंटिमेंटल कॉमेडी इन दोनों का पहला पहला पेज याद कर लेना, सवाल बन जाएंगे, नहीं छूटेंगे। थोड़ा और इसमें मेहनत करना चाहोगे तो केवल और केवल अगर आप सेंटिमेंटल और एंटी सेंटिमेंटल कॉमेडी को सही से प्रिपरेशन कर लोगे तो इन दोनों में से एक आना लगभग तय है। तो अगर आप चाहो दोनों में से एक को भी सही से कर सकते हो तो ये भी संभव है। तो आप देख लेना जिसमें आप कंफर्टेबल हो कर लेना। अगर आपको लगे कि नहीं हम ड्रामा करने में कैपेबल है तो आप लोग प्रॉब्लम प्लेस, जैकोबिन ड्रामा और एलिजाबेथन ड्रामा, इनको कर लीजिएगा, सवाल बन जाएगा। मैं कहूँगा कॉमेडी की ओर आप जाना, रेस्टोरेशन को सही से कर लेना, सेंटिमेंटल और एंटी सेंटिमेंटल में पहला पहला पेज कर लेना, सवाल नहीं छूटेंगे। याद रखना, जो सवाल आए उस सवाल का पहला पेज में आंसर उसी चीज़ से देना, अगले पेज में आप उसके रिगार्डिंग कोई भी कॉमेडी का दोगे तो नहीं नंबर कटेगा। नंबर काहे नहीं कटेगा, तो मान लीजिए अगर आया सवाल आया सेंटिमेंटल कॉमेडी का, तो आप पहले पेज तो तैयार किए रहेंगे ना, तो पहले पेज में आप सेंटिमेंटल कॉमेडी का ही कंटेंट डालेंगे। अगले पेज में आप क्या करोगे, तो एंटी सेंटिमेंटल का भी किए रहेंगे पहला पेज, तो अगले पेज में ये डाल दोगे। आगे का जो दो पेज बच गया उसमें आप रेस्टोरेशन को डाल देना, नंबर नहीं कटेगा। काहे? क्योंकि आप जो भी लिख रहे हो ना वो कॉमेडी से संबंधित चीज़ लिख रहे हो, और कॉमेडी वाले पोर्शन में कॉमेडी का कंटेंट लिखोगे, नंबर किसी हालत में नहीं कटने वाला है। किसी के बहकावे में बिल्कुल मत जाना है, जो कह रहा हूँ वो करिएगा, समय कम है, ये काम आएगा। तो ये आपका ग्रुप सी यहाँ से हो जाएगा। अब हम आते हैं ग्रुप डी में। देखिए ग्रुप डी में जो सवाल आएगा ना वो नॉवेल सेक्शन से आएगा, तो यहाँ पे नॉवेल को आप सही से कर लीजिएगा। मैं कहूँगा पहला जो यहाँ पे आप सवाल देख रहे हो four wheels of English novel, इसको बढ़िया से कर लीजिएगा। और इसके अलावा साइंस फिक्शन और फेमिनिस्ट फिक्शन, इन दोनों का पहला पहला पेज याद कर लीजिएगा, काम बन जाएगा, कंफर्म बन जाएंगे। जिस प्रकार से ग्रुप सी में बताया, ग्रुप डी में भी इसी प्रकार से होगा। मान लीजिए फेमिनिस्ट फिक्शन ही सवाल आ गया, तो पहला पेज आप फेमिनिस्ट का याद किए रहेंगे, तो पहले पेज में आप फेमिनिस्ट फिक्शन का आंसर दे दोगे। फिर अगले पेज में आप क्या करोगे, तो साइंस का भी याद किए रहेंगे पहला पेज, तो अगले पेज में साइंस का वाला डाल देंगे एक पेज, बच गया आगे का पेज तो उसमें आप ऊपर वाला का डाल दोगे, नंबर नहीं कटेगा, क्योंकि आप जो भी कंटेंट लिखेंगे वो नॉवेल से संबंधित होगा, तो नंबर कटने की संभावना होगी ही नहीं, सवाल ही नहीं उठ रहा है। तो यहाँ से आपका ग्रुप डी हो जाएगा, ये भी बीस मार्क्स का। अब आते हैं हम ग्रुप ई में। ग्रुप ई में दोस्तों दो सेक्शन से सवाल आते हैं, स्टोरी सेक्शन से और एसे सेक्शन से। स्टोरी सेक्शन में दोस्तों बायोग्राफी भी आ जाते हैं, ऑटोबायोग्राफी भी आ जाएंगे, तो ज़्यादा बिल्कुल मत करना, कोई एक चीज़ आप प्रीफर करना, या तो आप शॉर्ट स्टोरी बायोग्राफी को कर लेना या फिर एसे सेक्शन को कर लेना। मैं आपको कहूँगा आप लोग पर्सनल एसे को सही से तैयार कर लीजिएगा, साथ ही साथ आप लोग शॉर्ट स्टोरी को सही से प्रिपेयर कर लीजिएगा। शॉर्ट स्टोरी में अलग अलग प्रकार से सवाल आ जा आ जा सकते हैं, जैसे कि discuss discuss short story as an art form, discuss the growth and development of short story. तो इस प्रकार से सवाल आ सकते हैं। आप लोग केवल और केवल पर्सनल एसे और शॉर्ट स्टोरी को सही से कर लीजिएगा, काम बन जाएगा, बिल्कुल मत घबराना। हो सके तो ऑटोबायोग्राफी का आप लोग पहला पेज याद कर लेना, इसके अलावा कुछ मत करना। यानी हमने आपको बताया कि ग्रुप ए के लिए आप लोग ह्यूमैनिज्म को सही से पढ़ोगे, इसके अलावा सभी में से एक एक पेज पढ़ोगे। इसी प्रकार से ग्रुप बी में आप लोग मेटाफिजिकल को सही से पढ़ोगे, इसके अलावा सभी से एक एक पेज कवर करोगे। ग्रुप सी में हमने बताया रेस्टोरेशन कॉमेडी को आप सही से प्रिपरेशन करोगे। उसके बाद इन सभी में से आप लोग पहला पहला पेज याद करोगे। ग्रुप डी में भी मैंने यही बताया आपको कि four wheels of English novel को सही से प्रिपेयर करोगे और इसके अलावा जो बच गया उसमें से आप एक एक पेज करोगे। और ग्रुप ई में बताया कि पर्सनल एसे और शॉर्ट स्टोरी को कवर कर लेना है और ऑटोबायोग्राफी में से एक पेज याद कर लेना है। इतना कर लोगे काम बन जाएगा। और ये सभी क्वेश्चन जितने आप ऊपर में क्वेश्चन देखे हो पांचों ग्रुप से संबंधित, उन सभी प्रश्न के आंसर का पीडीएफ हमारे पास अवेलेबल है। ये जो आप पीडीएफ देख रहे हो ये उसी का पीडीएफ है कन, आप जो देख रहे हो ये जो पीडीएफ है ना, ये पेपर वन का पीडीएफ है, 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऊपर में जितने प्रश्न देखे हो उन सभी प्रश्न का आंसर इसमें अवेलेबल है। इसके अलावा मेरे पास पेपर टू का भी पीडीएफ है, क्योंकि मैंने पेपर टू का भी गेस कर रखा है और सभी गेस किए हुए क्वेश्चन का आंसर इसमें है। इसके अलावा मेरे पास ये हो गया पेपर वन का क्वेश्चन बैंक, 2016 से 2021 तक जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं उन सभी को मैं इस पीडीएफ में शामिल किया हूँ। ये हो गया पेपर टू का पीडीएफ, 2016 से 2021 तक जो क्वेश्चन पूछे गए हैं पेपर टू से संबंधित, इनको हम यहाँ पे ऐड किए हैं। इसके अलावा ये हो गया पेपर वन का सिलेबस। सिलेबस कहने का अर्थ क्या हमें पढ़ना है क्या छोड़ना है। ये पेपर वन का हो गया, ये आपका पेपर टू का सिलेबस हो गया। जितने कुछ देखो दोस्तों वो सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा। अगर आप लेना चाहते हैं तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करना, मैं आपको सारा कंटेंट शेयर कर दूंगा। और सही से आप लोग इसी क्वेश्चन को पढ़िएगा क्योंकि ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थैंक यू सो मच दोस्तों।